प्रमुक स्वामी नगर का एक नवीनतम एवन अनुपम आकर्शन है प्रमुक जियोती उध्यान। ये एक ऐसा उध्यान है जो दिन में तो सुंदर लगता ही है लेकिन रात्री को इसकी जिल मिलाती शोभा आखों एवन रिदय को मोहित कर लेती है। यह जोती उध्यान है श्रद्धा का, भीतर से जगमगाता अध्यात्मिक उध्यान है, यहां जगमगाती 8300 प्रस्तुतियों का दिल धड़क सौंदर्य हमारे जीवन को अध्यात्मिकता से आलोकित करने की प्रेणा देता है, आईए पांच विशयों में श्रद्धा जगाते इस विशाल जोती उध्यान की एक ज्यांकी प्राप्त करें, हम प्रकृती की सेवा और रक्षा करें, वह हमारी रक्षा करेगी, परंपूर्ज ये प्रमुक्स्वामी महराज का है अब पैश्विक संदेश यहां विविद रूप से प्रदर्शित है, प्रकृती माता के प् एवं सुरत भाव की प्रेंद देती है, तो उट हमें सहिशनूता इवं अथक काम करने की प्रेंद देता है, चाहे महराणाप्रताप का जेतक अश्व हो, या सुर्य मुखी का फूल हो, गौमाता हो या गजेंद्र हो, हंस हो या मयूर और कमल हो, प्रकृती माता के प्रत्य एक अंग एवं अंश से हमें कितनी अद्भुत प्रेनाय प्राप्द होती है। इसलिए प्रक्रती में श्रद्धा की प्रेना देता है ये उद्ध्यान। भगवान में अविचल श्रद्धा रपने वाले परमपूर्ज ये प्रमुक स्वामी महराज ने लाखों के रिदय में बगवच श्रद्धा का सिंचन किया है। अदह जोदि उद्ध्यान का यह विभाग विश्व के महान वैज्ञानिकों इवं नेता तथा विचारकों के द्वारा बगवच श्रद्धा के विविन खुदगारों का दर्शन कराता है। आएए विश्व के महान वैज्ञानिक की भगवच श्रद्धा को देखें। परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज पवित्र शास्त्रों की प्रती पुज्य भाव रखते थे। वे कहते थे शास्त्रों में संग्रहित ज्यान में मानव जाती की रक्षा और मागदर्शन करने की क्षमता है। जियुति उद्ध्यान का यह विवाग सच्चे गुरु में श्रद्धा रखने की प्रेणा देता है। सच्चे अध्यात्मिक गुरु भगवान के पास मौचने का सेतु है। वे हमारे लिए मौक्ष के द्वार बनते हैं। इस सत्य को परमपूज्य प्रमुक स्वामी माहराज ने एक आदर्श शिष्य और आदर्श गुरु बनकर पुष्ट किया है। हम अपने अपने गुरु में श्रद्धा रखेंगे और हम अवश्य आध्यात्मिक उन्नदी के पत पर अग्रसर रहेंगे। आईए, हम भी आजादी के अमरित महुच्जव पर भारत के निर्बान में योगदान देने वाले महान अवतारों, संतों और समराटों एवं राजनिताओं को भावान जली समर्पित करें। हम एक भारत, सशक्त भारत और महान भारत के नायक बनकर अपने पूर ववीरों को शद्धान जली दें। ये हैं वश्विक घौंसला, आएए इस वश्विक घौंसले में आपका स्वागत है। रिगवेद कहता है यत्र विश्वम भवती एक नीडम। हमारा विश्व एक घौंसला है। बले ही हम अलग-अलग पिच्छ और पंकवाले पंची हैं। बले ही हमारे देशों के अलग-अलग जंडे और संस्थापक हैं। लेकिन हम एक वैश्विक घौंसले के पंची हैं। हमारी धर्दी ही हमारा एक मात्र घर है। आईए उसकी रक्षा करें और एक दुसरे का सम्मान करें। जी हाँ, प्रमुख स्वामी महाराज नगरखा ये हैं प्रमुख जोतियोध्यान। जहार रात्री दिन से भी अधिक शोभायमान होती है।